दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर जो बीटा और गामा फंक्शन हम पढ़ रहे थे वो आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। बीटा फंक्शन के बारे में हम बात कर चुके थे, गामा के बारे में बात कर चुके थे। अब इसके बारे में हम बात करेंगे आगे, जो आपका रिलेशन है बीटा और गामा में क्या क्या रिलेशन है और किस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। कुछ क्वेश्चन भी आपको मैं करवाने वाला हूं, कुछ बेहतरीन क्वेश्चन जो एग्जाम के अंदर हूबहू आने वाले हैं, तो ये थोड़ा सा चीज आपको ध्यान से पढ़ना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। बीटा तथा गामा फलन में संबंध, तथा गामा फलन में संबंध, बीटा तथा गामा फलन में संबंध, relation between beta and gamma functions, ठीक है, इसके बारे में हम बात करेंगे। देखिए क्या सीधा सीधा संबंध याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट चीज है भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम के अंदर आएगा यहां से। गामा एम गामा एन, देखो ये रूट नहीं है भाई, गामा है, gamma M gamma N upon में गामा एम प्लस का एन, ठीक है, बीटा एम एन का ये फॉर्मूला होता है और ये सोल्व करना आपको आ ही गया। ये इनमें दोनों के मध्य संबंध होने वाला है, इन दोनों के मध्य संबंध। और एक चीज आप याद रखेंगे कि गामा एक बटा दो का मान कितना होगा, अंडर रूट पाई होगा। ये चीजें भी आपको याद में रखनी है। गामा एक बटा दो रूट पाई कितना, गामा एक बटा दो का मान कितना होगा, रूट पाई, ठीक है। तो ये बात आपने कर ली, बीटा तथा गामा फलन में संबंध याद रखेंगे, बीटा एम एन बराबर gamma M gamma N upon में गामा एम प्लस एन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आगे, आगे आता है गामा सूत्र, gamma formula, gamma formula, gamma सूत्र क्या होता है। देखिए कि जीरो से पाई की ओर लिमिट होगी, जीरो से पाई बटा दो, पाई बटा दो sine two m minus one theta cos two n minus one theta, ठीक है, डी थीटा बराबर होगा किसके, देखो sine two m minus one cos two n minus one d theta बराबर होगा gamma m plus one by two gamma n plus one by two upon में देखिए two gamma m plus n plus two by two, ये फॉर्मूला। यहां से देखिए अब एक फॉर्मूला यहां से और भी आप यूज में ले सकते हैं। देखिए इस चीज को आप कैसे, कि अगर आप ने पढ़ा था पहले कि टू इंटू जीरो से pi by two sine m theta cos n theta d theta किसके बराबर होगा, ये फॉर्मूले याद रखने हैं बस। Gamma m beta m n के बराबर होता है, और बीटा एम एन देखिए ये चीज पढ़ी है, बीटा एम एन के बराबर होता है ये, और बीटा एम एन किसके बराबर होगा, gamma m gamma n upon में गामा एम प्लस का एन, ठीक है। यहां से एम को m plus one by two की ओर रिप्रेजेंट करेंगे, देखो एम को एम प्लस वन आई, इसको n plus one by two, और यहां से आपके पास फिर ये रिजल्ट आ जाएगा और ये दो आपका नीचे आ जाएगा। तो सेम देखिए एम को इस प्रकार लिखेंगे तो आपके पास रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। समझिए ये फॉर्मूले लिखो अच्छे से।
ठीक है, अब एक आता है लिजेंडर द्विगुणन सूत्र, लिजेंडर द्विगुणन सूत्र, लिजेंडर द्विगुणन सूत्र, बस ये फॉर्मूले याद रखने हैं और कुछ नहीं है भाई इनके अंदर। लिजेंडर द्विगुणन सूत्र और कर लेंगे इसको अपन अभी। Legendre, Legendre double, Legendre duplication formula, Legendre duplication फॉर्मूले के बारे में हम बात करेंगे। तो देखिए ये क्या होता है कि सबसे पहला ये है ए कि जीरो से इन्फिनिटिव ई की power minus a x sine b x, x की power n minus one d x, देखो कितना बड़ा है, और ये बराबर होगा आपका, ठीक है, यहां से दो, दो तीन फॉर्मूले हैं, ये दोनों तीनों हम करेंगे, लेकिन लिजेंडर द्विगुण सूत्र हम करते हैं पहले, ये दूसरा है, सॉरी ये अलग है, इसके बाद करेंगे। लिजेंडर द्विगुण सूत्र तो ये होता है कि गामा एम और gamma m plus one by two, इस प्रकार हो ना, कोई आपको ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे, दो चीजें देंगे तो आप डायरेक्ट वो कर सकते हैं किसके बराबर कि रूट पाई टू की पावर टू एम माइनस का वन, रूट पाई टू की पावर टू एम माइनस का वन और गामा टू एम इसके बराबर होगा ये रूट पाई टू की power two m minus one और गामा टू एम इसके बराबर होगा। ठीक है, अब दो तीन फॉर्मूले आते हैं, देखिए कि नंबर एक इस प्रकार आपको दिया जाए कि जीरो से इन्फिनिटिव ई की power minus a x sine b x, x की power n minus one d x, ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा आपका रूट एन, ये किसके बराबर होगा, गामा, गामा एन के बराबर, gamma n a square plus का b square, a square plus का, देखो ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर और इसकी power n by two, n by two और साइन एन थीटा। ठीक है, अगर यहां पर क्या हो दूसरा कि जीरो से इन्फिनिटिव ई की power minus a x cos b x, x की power n minus one d x, ये किसके बराबर होगा, वही सेम टू सेम किसके कि gamma n a square plus का b square n by two cos n theta, ये होगा इसके बराबर। बोलो चीजें सीख रहे हैं अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इन चीजों के अंदर। तो ये दोनों फॉर्मूले की ई की power minus a x sine b x, x की power n minus one d x बराबर gamma n upon a square plus b square n by two sine n theta. और ऐसे ही ये gamma n a square plus b square n by two cos आया है तो कोस एन थीटा आपका फॉर्मूले के अंदर आ जाएगा। तो ये सारे फॉर्मूले याद रखो, फिर आगे कुछ चीजें और हम करते हैं।
फिर डायरेक्ट हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, सीधे हम क्वेश्चन पर आते हैं। फिर लिख लो इसको, ठीक है, लिख लिया ना। अब बढ़ते हैं अपन आगे। अब सीधे एक, एक फॉर्मूला और है इंपॉर्टेंट, फिर उसके बाद क्वेश्चन करेंगे अपन। देखिए आगे फॉर्मूला है कि गामा एन इस प्रकार दे। अभी देखिए इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, बहुत बार क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं और बहुत सारे बनते हैं। वन माइनस एन ऐसा है, यानी एक तो एन और वन माइनस एन आपको दे, यानी माइनस का माना जाएगा यहाँ पर, बराबर किसके होगा, देखिए बराबर आपका ये होने वाला है पाई बटा साइन एन पाई, और ये क्या हो गया पाई कोसेक एन पाई के। तो ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है। क्या है ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है भाई, महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट, ये फॉर्मूला हमें याद रखना है। क्या कि pi sorry gamma n into gamma one minus n बराबर होगा पाई बटा साइन पाई, और इन बराबर ही किसके होगा, ऊपर जाएगा तो पाई कोसेक पाई। अब क्वेश्चन करते हैं अपन, देखिए जैसे आपसे यही इसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि आप बताएं कि इसका मान कितना होगा, कि गामा माइनस तीन बटा दो का मान, ये आपसे पूछा है कि गामा माइनस तीन बटा दो का मान कितना होगा। देखिए आप सबसे पहले तो इसको किस किस प्रकार लिख सकते हैं, देखिए कौन सी फॉर्म में, देखिए गामा माइनस तीन बटा दो, ये आपको फॉर्मूला याद रखना है। ये जो फॉर्मूला है वो जो नेगेटिव के मान आएंगे इस प्रकार, नेगेटिव नेगेटिव के मान आएंगे उनमें काम आएगा, नेगेटिव के मानों के लिए, मानों में ये आपका काम आएगा। देखिए इसको आप क्या लिख सकते हैं, गामा माइनस तीन बटा दो एन लिख दिया, इसे आगे गामा वन माइनस एन, तो माइनस एन यानी वन प्लस का तीन बटा दो बराबर कितना होगा पाई साइन एन पाई, ठीक है। अब देखिए गामा माइनस का तीन बटा दो, ये कितना हो गया देखो पाँच बटा दो, गामा पाँच बटा दो, गामा पाँच बटा दो हो गया गामा, और यहां पर एन का मान देखिए पाई साइन कितना है तीन, देखो माइनस का तीन बटा दो एन का मान तीन बटा दो और पाई। अब देखो इसका मान कितना होगा, ये देखिए ये आपका माइनस है, माइनस तीन बटा दो, ये माइनस साइन माइनस थीटा बराबर माइनस साइन थीटा, और ये माइनस आगे आ गया, और साइन देखो ये हो गया आपका 270, 270 का मान कितना होता है माइनस का एक, तो ये आपके पास आ गया पाई, और यहाँ से ये पाई बटा देखो ये गामा पाँच बटा दो आपका नीचे आ जाएगा। देखिए क्या आ जाएगा, आपको तो यही मान निकालना है ना, गामा माइनस तीन बटा दो यही मान निकालना है, तो ये आ गया पाई बटा आगे गामा पाँच बटा दो। अब इसको सोल्व कर सकते हैं आप गामा एन वाले को, एन देखिए गामा एन प्लस वन होता है तो उसे क्या लिख सकते हैं, N gamma N, N gamma N, तो एन से वन प्लस लिखेंगे तो तीन बटा दो प्लस वन लिख सकता हूँ मैं, तो तीन बटा दो आगे बारह आ गया, फिर आपका तीन बटा दो आएगा, फिर एक बटा दो बार आएगा, फिर ऐसे अंडर रूट पाई, ठीक है। तो यानी आपके मान आ गया ऐसे, ऐसा लिख सकता हूँ ना मैं, तीन बटा दो इंटू एक बटा दो इंटू में अंडर रूट पाई। तो ये देखिए ये ऊपर यहाँ से देखिए रूट पाई बच जाएगा ऊपर, और ये चार ऊपर चला गया, चार बटा तीन रूट पाई, ये आपके पास आंसर आया है। बोलो ये आंसर आया है चार बटा तीन अंडर रूट पाई। कितना आया है, चार बटा तीन अंडर रूट पाई। <clears throat> समझ गए बात को? तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आप कर सकते हैं, तो ऐसे कोई सा भी कर सकते हैं। देखो आगे आपको माइनस नौ बटा दे दे तो आप नहीं कर सकते कैसे, सेम टू वही तो चीज़ लगानी है, तो कर सकते हैं आगे आप। एक क्वेश्चन और देखिए, आगे देखिए क्वेश्चन है इस प्रकार कि जीरो से इन्फिनिटिव, जीरो से इन्फिनिटिव एक्स स्क्वेयर ई की power minus x square d x, ठीक है, इसका मान आपको निकालना है। तो देखिए सबसे पहला काम यहाँ पर क्या करेंगे, जो आपकी फॉर्म में आप कन्वर्ट करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर को आप टी के बराबर मान लीजिए, प्रतिस्थापन आपको यहाँ पर काम में लेना पड़ेगा। तो माना यहाँ पर देखिए, माना एक्स स्क्वायर बराबर टी आप प्रतिस्थापन कर देंगे, ठीक है, टी स्क्वायर टी प्रतिस्थापन कर दिया तो यहाँ से देखिए एक्स के मान भी निकालना पड़ेगा, तो एक्स देखिए एक्स स्क्वायर है ना ये, हाँ क्वेश्चन में एक्स स्क्वायर है, देखिए यहाँ से एक्स का मान कितना आ गया, देखो टी की पावर एक बटा दो। अब इसका देखिए अवकलन करेंगे तो टू एक्स डी एक्स बराबर डी टी। आपको देखिए केवल मात्र आप डी एक्स का मान निकाल सकते हैं, एक्स स्क्वायर है यहाँ पर तो एक्स डी एक्स है नहीं, तो यहाँ से देखिए डी एक्स का मान निकालेंगे तो D T by two x आपके पास आ गया। अब सारे मान यहाँ पर पुट कर दो, एक्स की जगह आप क्या लिख सकते हैं, टी की पावर एक बटा दो, ठीक है, ये सारे मान हम यहाँ रखेंगे। तो देखो सबसे पहले एक बटा दो यहाँ पर आ जाएगा, जीरो से इन्फिनिटिव एक्स स्क्वायर की जगह टी आपने रख दिया और ई की पावर माइनस टी हो गया, और डी टी डी एक्स की जगह आपने रखा है, देखो ये तो एक बटा दो पहले निकाल लिया मैंने, डी टी टी की पावर एक बटा दो, ठीक है। अब ये टी की पावर एक बटा दो आपका ऊपर जाएगा, टी की पावर एक बटा दो ये ऊपर जाएगा, देखिए किसका कितना बन जाएगा यहाँ पर, एक्स स्क्वायर बराबर टी, ठीक है, ये अब ऊपर जाएगा तो टी की पावर एक बटा दो बच गया, एक बटा दो जीरो से इन्फिनिटिव टी की पावर एक बटा दो, देखो ये एक बटा दो कैंसिल हो जाएगा, ई की power minus t d t. अब देखो इसकी तुलना हम करते हैं कौन से वाले फॉर्मूले से, जो आपने फॉर्मूला पढ़ा है कौन सा, जीरो से इन्फिनिटिव एक्स की power n minus one e की power minus x d x. अब देखो इससे तुलना करने के लिए आप देखिए मान निकालना पड़ेगा, एन माइनस वन बराबर एक बटा दो, तो एन का मान कितना आ गया तीन बटा दो, तो यानी यहाँ पर तीन बटा दो आएगा, ये देखो एन का मान, तो देखिए ऐसा लिख सकता हूँ ना मैं इसे, जीरो से इन्फिनिटिव टी की पावर तीन बटा दो माइनस का वन, ऐसा इस फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं अपन, ई की power minus t d t. अब देखो इसका मान आपको पता है, अब इसका मान आपको निकालना आता है, इसका मान आपने बताया था कि गामा एन आ जाएगा, गामा एन ये तो बताया था गामा एन, देखिए गामा एन के बराबर यानी गामा तीन बटा दो के बराबर आ जाएगा, तो एक बटा दो पहले ही आपका, एक बटा दो पहले ही गामा तीन बटा दो। अब देखो गामा तीन बटा दो का मान एक बटा दो आपका, इसे क्या लिखे एक बटा दो प्लस वन, तो एक बटा दो फिर बाहर आ गया और अंडर रूट पाई, तो यानी कितना हो गया ये एक बटा चार अंडर रूट पाई आपका आंसर आ गया। कितना आ गया एक बटा चार अंडर रूट पाई इसका आंसर हो जाएगा। लिख लो इसको। तो ये क्वेश्चन है, और क्या है क्वेश्चन इसके अंदर, और तो ऐसे ऐसे ही हैं भाई क्वेश्चन कर सकते हैं आप। एक 2nd Grade 2010 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है, बताना है आपको, और साथ में आप प्लेलिस्ट चेक करते रहिएगा, आपको बहुत सारे क्वेश्चन ऐड मिलेंगे उसमें वीडियोस। देखिए 2nd Grade 2010 में मैंने कहा ना सीधे सीधे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर। कैसा पूछा गया कि बीटा तथा गामा फलन में सही संबंध को व्यक्त करता है, बीटा तथा गामा फलन के संबंध को सही व्यक्त करता है, सही व्यक्त करता है, कौन सा करता है ये बताना है आपको। ऑप्शन आपको दिए हैं कि बीटा एम एन बराबर बीटा एम एन बराबर gamma M gamma N upon में गामा एम प्लस का एन, ठीक है। दूसरा ऑप्शन आपका कि बीटा एम एन बराबर gamma M plus N upon में गामा एम गामा एन। तीसरा ऑप्शन आपके पास बीटा एम एन बराबर गामा एम प्लस का gamma M plus gamma N upon में गामा एम प्लस एन, ठीक है। और चौथा मान लीजिए कोई नहीं, कोई नहीं। तो ये है भैया आपके पास, बताओ कि इसका आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन है, बता दो इसका आंसर क्या होगा, ठीक है, बताएंगे शाबाश आप। देखिए सब जानते हैं, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो ये पहला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा कि बीटा एम एन बराबर gamma M gamma N upon में गामा एम प्लस एन, ये आपका सही फॉर्मूला होता है। तो देखिए दोस्तों ये आपका कंप्लीट हो गया है, कुछ इसके क्वेश्चन है। और जो रोल प्रमेय वगैरह है ये हम अवकलन के अंदर पहले ही चीज़ें कर चुके हैं, तो सिंपल सी बात है, रोल प्रमेय क्या होती है, लाग्रांज मध्यमान प्रमेय क्या होती है, टेलर प्रमेय क्या है, तो ये सारी चीज़ें आप नॉर्मल सी हैं, ये नोट्स पढ़ेंगे तो सीधा आपको आ जाएगा। लेकिन जो रिवाइज कराना था वो चीज़ें हम कर चुके हैं। आगे फिर हम कोई नई बुक देखेंगे, जो बची है वो चीज़ें हम कवर अप करेंगे। तो चलिए आज के इस लेक्चर के अंदर इतना ही, धन्यवाद।